हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 7 का हिंदी बुक है और चैप्टर भी 7 है। इस चैप्टर का नाम है AniBesant। तो ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं ये AniBesant का है। तो AniBesant के बारे में सबसे अच्छी बात एक लाइन में मैं बतलाऊं तो आप इतना जान लीजिए कि ये ऐसी एक अंग्रेज महिला थी, इंग्लैंड की महिला थी, जिन्होंने भारत को, भारत की आज़ादी के लिए लड़ने में मदद की थी। वह भी हमारी तरफ से हमारी आज़ादी के लिए लड़ाई की थी। तो यही इसकी खास विशेषता है। इसीलिए एक महान महिला है। इनके बारे में इनका पिक्चर देख लीजिए, कभी भी आपको कहीं पे देखने को मिले तो आप पहचान सकते हैं। इस तरह से इनके बारे में इस चैप्टर पे दिया हुआ है। तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। AniBesant एक महान महिला थी। यहाँ पे दिया हुआ है कि महान महिला थी, इसीलिए इनके बारे में हमें कुछ जानना चाहिए। भारत के अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, जिसे अंग्रेजों ने विद्रोह गदर कहा, ने इंग्लैंड की पार्लियामेंट में तूफान मचा दिया। तो हम लोग जानते हैं, पहले भी पढ़ चुके हैं, क्लास 5 में दिया हुआ है, क्लास 4 में दिया हुआ है कि अठारह सौ सत्तावन में भारत में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ था और जिसको अंग्रेजों ने गदर विद्रोह का नाम दिया था। और यह विद्रोह अंग्रेजों के पार्लियामेंट, इंग्लैंड के पार्लियामेंट में तूफान मचा दिया था। वहाँ पे अंग्रेज लोग परेशान हो गए थे कि इस तरह की घटना कैसे घटी और उन्हें पता भी नहीं चला। अंग्रेज किसी भी दशा में सोने की चिड़िया को हाथ से नहीं निकलने देना चाहते थे। इसका कारण यही है कि हमारा देश उस समय बहुत ज़्यादा समृद्ध था, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा समृद्ध था, इसीलिए इसे सोने की चिड़िया कहा जाता था। तो सोने की चिड़िया को भला कौन जाने देगा, तो इसीलिए अंग्रेज नहीं चाहते थे कि उसके हाथ से यह देश निकल जाए। उन्हीं दिनों AniBesant ने एक पुस्तक लिखी, इंग्लैंड इंडिया एंड अफगानिस्तान। उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम था India England India and Afghanistan. यह पुस्तक अठारह सौ उनासी में पहली बार लंदन में प्रकाशित हुई। इसमें बताया गया कि किस प्रकार एक व्यापारी कंपनी भारत की स्वामिनी बन बैठी। तो यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि ये भी एक अंग्रेज थी, इंग्लैंड की थी, लेकिन इसके अंदर कितनी सच्चाई थी और ये धर्म के मार्ग पे, सच्चाई के मार्ग पे चल रही थी। जो इनके देश के लोगों ने जो गलत काम किया था उनके बारे में भी अपने बुक में लिखी थी। यह पहला अवसर था जब इंग्लैंड के एक नागरिक ने इतने स्पष्ट और तीखे शब्दों में इंग्लैंड की साम्राज्यवादी नीतियों का भंडाफोड़ किया था। कोई अपने देश का बुरा नहीं चाहता, लेकिन अगर उस देश के वासी कुछ गलत काम कर रहे हो तो वहाँ के नागरिकों का यह फर्ज बनता है कि उसको सही मार्ग दिखलाया जाए। हमें पूरी दुनिया में शांति करना है, सिर्फ अपनी, अपने देश को ही नहीं देखना है, दूसरे देशों को भी देखना है कि वो भी सुरक्षित रहे, वो भी अच्छी ज़िंदगी जिए।
AniBesant ने बताया था कि जब भारत की निर्धनता की बात सोचते हैं तो आंखों के सामने जोंकों का दृश्य आता है जिन्होंने भारत का धन चूसा है। अंग्रेजों की भारत विजय की कहानी बहुत घिनौनी है। अब आपके मन में यह जानने की उत्सुकता हो रही होगी कि यह AniBesant कौन थी। तो वह बतलाती है कि भारत को किस प्रकार से निर्धन कर दिया, गरीब कर दिया, क्योंकि हमारा देश तो बहुत ज़्यादा समीर था, अमीर था, लेकिन उसको जोंक की तरह, जोंक आप लोग देखे होंगे, जोंक जिसको इंग्लिश में लीच भी कहा जाता है, तो क्या होता है वो जानवर के या मनुष्य के बॉडी में जब चिपक जाता है वो छोटा सा होता है, लेकिन वो खून चूसता है, वो खून चूस चूस के बहुत बड़ा हो जाएगा, आपके बॉडी में चिपका हुआ रहेगा और इतना चिकना रहता है कि कई बार पता नहीं चलता है। इंग्लैंड हमारे देश के धन को चूस चूस के हमारे देश को निर्धन कर दिया था। तो ये चीज़ अपने बुक में AniBesant ने लिखी थी। तो इसके बारे में आप लोगों को जानने की उत्सुकता हो रही होगी कि यह कौन थी। तो इसकी पूरी स्टोरी यहाँ पे उसके बचपन से दिया हुआ है। अक्टूबर 1847, यहाँ पे और दूसरे जगह आप देखेंगे 1 अक्टूबर दिया हुआ है। 1 अक्टूबर 1847 में लंदन में एक बच्ची का जन्म हुआ था। उसका बचपन का नाम एनी वुड था। वह अपने आप को आयरिश कहलाना अधिक पसंद करती थी क्योंकि उसकी माँ आयरिश थी। एनी अपनी माँ से बहुत प्यार करती थी। एनी के पिता एक बड़े विद्वान थे। तो 1847 में उनका जन्म हुआ था और उनका परिवार वुड परिवार कहलाता था। उसकी माँ जो थी वो एक आयरिश थी। आयरिश, आयरिश मतलब होता है आयरलैंड का जो व्यक्ति होता है उसको आयरिश बोला जाता है। तो इसीलिए वो अपने आप को आयरिश कहलाना पसंद करती थी, अपने आप को वो ब्रिटिश साम्राज्य की नहीं समझती थी, इसीलिए वो इंग्लैंड के खिलाफ हुई। और वैसे भी इंग्लैंड के खिलाफ होना एक सच्चाई का मार्ग था, धर्म का मार्ग था, इसलिए भी हुई। उनके पिता काफ़ी विद्वान थे, उन्हें कई भाषाओं का ज्ञान था। जब एनी केवल 5 वर्ष की थी पिता की मृत्यु हो गई। एनी की माँ उसे हैरो स्कूल में पढ़ाना चाहती थी। उस स्कूल के प्रिंसिपल की सहायता से यह संभव हुआ। वैसे एनी की शिक्षा नियमित रूप से किसी स्कूल में शुरू नहीं हुई। मिस मेरियट के घर पर रहकर उन्हीं के द्वारा एनी की पढ़ाई हो सकी। तो कम उम्र में ही, 5 साल की उम्र में ही उनके पिता की मृत्यु हो जाती है और उसकी माँ उसे जिस स्कूल में पढ़ाना चाहती है तो उस स्कूल का प्रिंसिपल जो रहता है उसके मदद से उसको वहाँ पे पढ़ाना संभव हो पाता है। तो जिस प्रकार से सभी बच्चे एक उम्र के साथ पढ़ना शुरू करते हैं उस तरह से उनकी पढ़ाई नहीं हुई। वो किसी के यहाँ रहती थी, मिस मेरियट के यहाँ, तो उन्हीं के घर में रहते हुए उनसे पढ़ा करती थी। दिसंबर 1867 में एक पादरी फ्रैंक बेसेंट के साथ एनी का विवाह हुआ। 1867 ईस्वी में उनका विवाह हो गया। तो जिस व्यक्ति से विवाह हुआ उसका टाइटल था बेसेंट, इसीलिए इनके साथ AniBesant उनका टाइटल जुड़ गया और हमेशा के लिए जुड़ा रहा।
पति पत्नी की इच्छाओं और भावनाओं में जमीन आसमान का अंतर था, मतलब उनके विचार एक दूसरे से नहीं मिलते थे और जिनके विचार एक दूसरे के साथ न मिले उनके साथ लंबे समय तक रहना मुश्किल है। फिर भी जीवन जैसे तैसे चलता रहा। वह दो बच्चों की माँ भी बन गई, परंतु दोनों बच्चे निरंतर बीमार रहने लगे। उस समय काफ़ी बीमार रहते थे, लेकिन क्या हुआ कि अंततः उसको घर से बाहर निकाल दिया गया अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में। केवल 26 वर्ष की आयु में Ani Besant घर से निकाल दी गई और वह सच्चाई की खोज में आगे बढ़ चली। तो उन्हें इस बात का गुस्सा भी था, वहाँ का जो कानून था इंग्लैंड का, तो इंग्लैंड का कानून इस पे नहीं चलता था, वो सच्चाई का इंसाफ नहीं करता था। वो देखता था कि हमारे देश के खिलाफ अगर कोई है तो उसके साथ अन्याय भी करता था, इसीलिए उसके बच्चों को उसको न देकर, बच्चे तो माँ को ही मिलते हैं कानूनी रूप से, लेकिन बच्चों को उसकी माँ को न देकर उसके पिता को दे दिया, इसलिए कि वह देश के खिलाफ जो अपने बुक्स में लिखा करती थी। तो इसलिए वह अपने बुक्स में इस बारे में लिखी हुई है कि एक माँ को उसके बच्चों से जुदा कर दिया गया। आगे यहाँ पे दिया हुआ है अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में Ani Besant चार्ल्स ब्राडले की एक संस्था नेशनल सेक्युलर सोसाइटी में सम्मिलित हो गई। तो ये संस्था वहीं की संस्था है, इंग्लैंड की है। तो वहाँ पे इस संस्था में वो जुड़ गई, वो सत्य की खोज में आगे बढ़ रही थी। Ani Besant ने पूरे देश में घूम घूम कर धर्म और राजनीति पर भाषण दिए। उन्होंने अठारह सौ सतासी में मजदूरों के लिए आठ घंटे के कार्य दिवस और बेरोजगारी की समस्या पर जमकर संघर्ष किया। उस समय भी वहाँ की समस्या थी जो मजदूरों के साथ अक्सर हुआ करता है। आज भी मजदूर के साथ समस्या कल भी था, आज भी है और कल भी रहेगा, ये हमेशा बना रहता है। तो उनके लिए बहुत सारे लीडर्स ऐसे होते हैं जो उनके लिए लड़ते हैं। उनकी बेरोजगारी की समस्या जो होती है, उनको आठ घंटे का काम दिया जाता है तो आठ घंटे की जगह उनसे बारह घंटा पंद्रह घंटा काम करवाया जाता है, फिर वही पेमेंट जो होता है उतना ही आठ घंटा का दिया जाता है। इस तरह की बहुत सारी समस्याएं आती रहती हैं। तो उस पर Ani Besant उनके लिए लड़ी, संघर्ष की। इसके आगे यहाँ दिया हुआ अठारह सौ नवासी का वर्ष उनके जीवन के लिए महत्वपूर्ण साबित हुआ। उनके जीवन ने उस समय नया मोड़ लिया जब उन्हें ऐसा लगा कि उनके भटकते मन को शांति मिल गई है। अठारह सौ नवासी ईस्वी में वो फिर दूसरे संस्था से जुड़ गई और उसे लगा कि अब मैं उस जगह पहुंच चुकी हूं जहां मुझे जाना है। तो वे थियोसोफिकल सोसाइटी एक संस्था है की सदस्य बन गई। भारत में इसकी स्थापना अठारह सौ उनासी ईस्वी में मैडम ब्लेवटस्की और आलकोट ने मिलकर की थी। ये इंडियन सोसाइटी है, इंडियन संस्था है। तो यहाँ से वे जुड़ गई, जुड़ गई लेकिन वो इंडिया में भी नहीं थी। वहीं के माध्यम से विदेश में, विदेश के लोग भी जुड़ते थे, तो वहीं रहकर वो इस संस्था से जुड़ गई और उसे लगा कि मन को शांति मिल गया। इस संस्था के उद्देश्य थे विश्व बंधुत्व की स्थापना करना, मतलब पूरे देश में सभी एक दूसरे से मिलकर रहे, इसकी स्थापना करना। आर्य और पूर्वी धर्म भाषा और विज्ञान के अध्ययन को बढ़ावा देना। आर्य, आर्य के बारे में पढ़े होंगे, सबसे पहले आर्य हमारे देश में आए थे और फिर वेदों की रचना हुई थी। और पूर्वी धर्म, पूर्वी धर्म मतलब हमारे देश का जो धर्म है उसी के बारे में बोल रहा है। हिंदू धर्म हो गया और बहुत सारे यहाँ पे धर्म की उत्पत्ति हुई। भाषा और विज्ञान, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों का उत्पत्ति हुआ है। जैसे बतलाया जाता है कि काउंटिंग जो होता है, पॉइंट जो होता है, जीरो का उत्पन्न यहाँ पे हुआ है। और इसके अलावा बहुत सारे वैज्ञानिक जैसे आर्यभट्टा थे, तो बहुत सारी चीज़ों को बतला चुके हैं कि पृथ्वी गोल है और पृथ्वी चलती है, सूर्य एक जगह खड़ा है, ये सारी चीज़ें पहले बतला चुके हैं। लेकिन फिर भी इन सारी चीज़ों के लिए उनका नाम नहीं आता। तो रीज़न क्या है, उस समय इस बात को वो प्रूफ करके नहीं दिखा सके। वे बोलते थे और वे जानते थे कि ये बिल्कुल सत्य है, लेकिन उस चीज़ को प्रूफ नहीं कर पाए थे, इसीलिए। नहीं तो फिर उससे बड़ा ज्ञानी फिर कोई विदेश में नहीं मिलेगा आपको, इंडिया में ही सबसे बड़ा बड़ा ज्ञानी। इंडिया के लोग, उस साधु ऋषि मुनि लोग तो उस समय आसमान में उड़ते थे, तो क्या वे लोग नहीं जानेंगे कि पृथ्वी गोल है या चपटा है? तो वे लोग ऑलरेडी पहले से ही जानते थे। AniBesant 16 नवंबर अठारह सौ तिरानवे को भारत पहुंची। एनी के लिए भारत एक ऐसी पवित्र भूमि थी जिसका महान धर्म विश्व के सब धर्मों का मूल था। उनकी दृष्टि में भारत भूमि सब संस्कृतियों का केंद्र थी। वह अपने सपनों के भारत को अपनी माता मानकर आई थी। वह भारत में जहाँ भी गई लोगों ने उनका बहुत सम्मान किया, पर भारत की दुर्दशा देखकर एनी हैरान रह गई। तो जो जिनको धर्म का नॉलेज है, जो धर्म के बारे में जानते हैं या फिर उनका खोज करते हैं, तो निश्चित रूप से वो जानते हैं कि भारत से अच्छी भूमि और कहीं नहीं मिल सकती। धर्म का जो सबसे बड़ा ज्ञान है वो भारत में है और पूरी दुनिया में कहीं नहीं हो सकता और ना ही है। तो यहाँ का धर्म जिसका महान धर्म, तो यहाँ का धर्म महान है और सभी धर्मों का मूल है। सारे धर्म पैदा हुए यहाँ को देखकर, यहीं से पैदा हुए। आप कह सकते हैं कि सनातन धर्म, हिंदू धर्म जो है वो सभी धर्म का माई बाप है। उसकी दृष्टि में भारत भूमि सब संस्कृतियों का केंद्र है। यहाँ पे जितने भी संस्कृति पैदा हुई, हमारी जो संस्कृति है उसी से सारी दुनिया की संस्कृति पैदा हुई। तो जो इसकी खोज करता है वो ऑलरेडी जान ही जाता है कि इंडिया से बेहतर कोई नहीं है। इसीलिए वे हमारे देश को, जैसे हम अपनी, अपने देश को भारत माता मानते हैं, वैसे ही वो इस देश को माता मानकर आई। लेकिन यहाँ की जो स्थिति देखी तो वह दुखी हो गई, हैरान हो गई कि इतने महान देश की स्थिति ये है। इसीलिए वो इस देश की आज़ादी के लिए भी फाइट की थी। डॉक्टर भगवान दास के साथ मिलकर एनी ने वेद, उपनिषद, रामायण और महाभारत का गहन अध्ययन किया। उन्होंने अन्य धर्मों के बारे में भी बहुत पढ़ा और समझा। वे कहती थी, धर्म तो परमात्मा तक पहुंचने का माध्यम है। जैसे नदियां समुद्र में जा मिलती है, वैसे ही धर्म भी प्रभु की प्राप्ति के मार्ग है। तो वहाँ उस समय उनके साथ भगवान दास रहा करते थे और उनके साथ मिलकर वेद, उपनिषद, रामायण, महाभारत इन ग्रंथों को यदि कोई पढ़ ले तो कोई भी विदेशी भारत को छोड़कर नहीं जाएगा, और ऐसा हुआ। कई ऐसे विदेशी हैं जिन्होंने पढ़ा, वो भारत में रह गया और यहीं पे यहाँ के लोगों की सेवा करने लगा। तो उसी तरह से वो भी पढ़ी और यहीं पे रह गई। धर्म के बारे में उनका मत यही था कि धर्म परमात्मा तक पहुंचने का एक रास्ता है। तो अलग-अलग धर्म बनाया गया है, तो लोगों को जैस-, जिस प्रकार से समझ में आया कि परमात्मा तक हम कैसे आसानी से पहुंच सकते हैं, उस हिसाब से उसने अपना एक धर्म बना लिया। शिक्षा के क्षेत्र में Ani Besant ने इंग्लैंड में बहुमूल्य योगदान दिया था। भारत में भी शिक्षा के क्षेत्र में उन्होंने सराहनीय काम किया। उन्होंने यह बात भली प्रकार समझ ली थी कि भारतवासी जब तक पूरी तरह शिक्षित न हो जाएंगे तब तक वे परतंत्रता की बेड़ियां नहीं तोड़ सकेंगे। शिक्षा आज भी हमारे देश में पूर्ण नहीं हुआ है। प्रयास सरकार की जारी है, लेकिन फिर भी हमारे देश की सबसे बड़ी संख्या है इसका जनसंख्या का अनियंत्रित होना, जिसके कारण ये सब मुमकिन नहीं हो पा रहा है। Ani Besant इंग्लैंड में रहती थी तो वहाँ पे शिक्षा के लिए वह बहुत कुछ कार्य कर चुकी थी, और जब इंडिया आई तो उसने यहाँ भी बहुत सारा काम किया। तो वो ऑलरेडी जानती थी कि भारतवासी शिक्षित जब तक नहीं होंगे तब तक वे स्वतंत्र नहीं हो सकेंगे। Ani Besant ने प्राचीन भारतीय शिक्षा प्रणाली का अध्ययन किया। प्राचीन भारत में शिक्षा पर राज्य का कोई अंकुश नहीं होता था। विश्वविद्यालय शिक्षा के मंदिर थे। शिक्षक जब किसी भी दरबार में जाते थे तो राजा सिंहासन से उतरकर उनका आदर करते थे। तो प्राचीन काल में किस प्रकार की शिक्षा व्यवस्था थी, इसके बारे में Ani Besant ने सबसे पहले अध्ययन किया। और उस समय शिक्षक, प्राचीन काल के शिक्षक जो ऋषि मुनि हुआ करते थे, तो ऋषि मुनि ही आश्रम में बच्चों को रखकर उनको शिक्षा दिया करते थे। तो उनके सम्मान में राजा तक अपने सिंहासन से उतरकर उनका सम्मान किया करते थे। वो समय था जब शिक्षक को इतनी सम्मान दिया जाता था, प्रतिष्ठा दिया जाता था। वह कम से कम शुल्क लेकर अधिक से अधिक बच्चों को शिक्षा दिलाना चाहती थी। बहुत सारे लोग ऐसे थे, गरीब थे, तो वे शिक्षा का शुल्क नहीं दे पाएंगे, तो वैसी स्थिति में वे चाहती थी कि कम से कम फीस लेकर बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा दिया जाए। यहाँ पे पिक्चर दिया हुआ है, Ani Besant इन लोगों के साथ में है, यहाँ पे इनके बच्चे हैं और Ani Besant, अ, गांधी जी के साथ भी है। और आगे यहाँ दिया हुआ है, नई शिक्षा में पूर्व और पश्चिम के अच्छे आदर्शों को मिलाना चाहती थी। उन्होंने 7 जुलाई 1908 ईस्वी में बनारस के एक छोटे से घर में अपने सपनों के शिक्षा केंद्र की स्थापना की। रिचर्डसन उसके पहले प्रिंसिपल तथा हैरी बेनबेरी पहले हेडमास्टर बने। सभी देशों में कुछ अच्छे आदर्श होते हैं। यहाँ पे हमारे यहाँ तो आदर्शों का भरमार है, तो वहाँ से भी पश्चिम देश मतलब अपने देश से वहाँ पे जो अच्छे आदर्श थे उसको भी वो चाहते थे कि उसको भी सिखाया जाए यहाँ के लोगों को, और यहाँ पे जो चीज़ें हैं, जो संस्कृति है, जो धर्म है, उसको भी सिखाया जाए। तो इसीलिए दोनों आदर्शों को मिलाना चाहती थी। इसको ध्यान रखते हुए उन्होंने एक स्कूल खोला बनारस में, और वहाँ के टीचर जो है प्रिंसिपल और हेडमास्टर एक रिचर्डसन और ये हैरी बेनबेरी, इनको बनाया गया। भारतीय समाचार पत्रों में इस प्रयास की भरपूर प्रशंसा हुई। अठारह सौ पचासी ईस्वी में मुंबई में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो चुकी थी। Ani Besant भी भारत के स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ चुकी थी। तो अठारह सौ पचासी ईस्वी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट दिया हुआ है, जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस मतलब कांग्रेस पार्टी जो आज भी चल रहा है उसका गठन हुआ था। उसको भी अंग्रेजों ने ही किया था। उस समय तक Ani Besant भारत के स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ चुकी थी। 1917 ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन कलकत्ता में हुआ। Ani Besant इस सम्मेलन में कांग्रेस अध्यक्ष चुनी गई। यह किसी भी स्वतंत्रता सेनानी के लिए बहुत बड़ा सम्मान था। इस सम्मेलन में 4000 सदस्य आए थे। Ani Besant उस समय संसार की मानी हुई वक्ता थी। इतने समय बाद 1885 से चलते हुए 1917 तक ये पार्टी चलती जा रही थी और इसका अधिवेशन मतलब सम्मेलन होता था इसका, तो कलकत्ता में हुआ अठारह उन्नीस सौ सत्रह में, और उसमें Ani Besant को उनके कार्य को देखते हुए कांग्रेस का अध्यक्ष बना दिया गया। वहाँ पे 4000 लोग आए हुए थे और उस समय Ani Besant बोलने में, लोगों को संबोधित करने में बहुत ही एक्सपर्ट हो चुकी थी, बहुत अच्छी वक्ता थी, बहुत अच्छे तरह से अपनी बातों को बोलती थी, लोगों को समझ में आता था। उस तरह से उन्होंने उस समय कहा था, आप लोगों ने मुझे जो सम्मान दिया है उसके प्रति मेरी कृतज्ञता शब्दों द्वारा व्यक्त नहीं की जा सकती। मतलब इस देश से मैं जो प्रतिष्ठा मिला है, जो सम्मान मिला है, वो मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती कि आपने मुझे क्या दिया है। आपके उपहार को मैं मातृभूमि की सेवा में अर्पित करना चाहती हूँ कि जो कुछ भी आपने हमें दिया है मैं उसको मातृभूमि, हिंदुस्तान को ही वो अब मातृभूमि मान रही थी। वो एक हिंदुस्तानी अपने आप को समझने लगी थी। मेरे पास जो भी है और मैं जो भी हूँ वह सब कुछ मैं भारत माता की बलिवेदी पर चढ़ाती हूँ। मतलब जो कुछ भी मैं प्रयास कर रहा हूँ, जो कुछ जो एफर्ट लगा रही हूँ, जो कुछ मेरे पास है, सब इस देश के लिए, सब भारत माता के लिए। हम सब मिलकर शब्दों में ही नहीं बल्कि कर्तव्य द्वारा वंदे मातरम का उद्घोष करेंगे। यहाँ कहने का मतलब है कि कई ऐसे लोग होते हैं जो सिर्फ बोलते हैं, बातें करते हैं कि हम ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, लेकिन कुछ करते नहीं हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे एनी बोल रही है कि हम लोग शब्दों में नहीं, मतलब हम लोग सिर्फ बोलेंगे ही नहीं, हम इसको करके दिखाएंगे, हम इसे करेंगे, वही हमारा वंदे मातरम होगा और वंदे मातरम का उद्घोष करती है। होम रूल की बात सबसे पहले अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में बाल गंगाधर तिलक ने उठाई थी। 1914 ईस्वी में Ani Besant ने होम रूल को कार्य रूप में लाने के लिए लोगों को तैयार करना आरंभ कर दिया। होम रूल ये आंदोलन जो है, इसका मतलब है कि पूर्ण स्वराज, जिसको गंगाधर तिलक ने, बाल गंगाधर तिलक ने नारा दिया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा।
तो उसी को होम रूल कहा गया है। तो पूर्ण स्वराज चाहिए, तो उसके लिए बाल गंगाधर तिलक तो कार्य कर ही रहे थे। Ani Besant 1914 ईस्वी में इस पे विशेष रूप से लग गई और लोगों को तैयार करना आरंभ कर दी। Ani Besant भारत की पूर्ण स्वतंत्रता के पक्ष में थी। होम रूल का काम सुचारू ढंग से चलाने के लिए Ani Besant ने एक साप्ताहिक पत्र कॉमनवेल्थ शुरू किया। तो इसको विशेष रूप से प्रचार किया जाए होम रूल को, तो उसके लिए उन्होंने साप्ताहिक पत्र जो पत्रिकाएं निकलती थी उसको कॉमनवेल्थ के नाम से निकाली और लोगों को जागरूक करना शुरू कर दिए। उन्होंने इसके पक्ष में जगह-जगह भाषण दिए। उनके लेखों से अंग्रेज शासक विचलित हो उठे और इसको और ज़्यादा फैलाने के लिए उन्होंने कई जगह भाषण दिए। अपने जो लेख लिखा करती थी अंग्रेज़ों के खिलाफ, अंग्रेज लोग उसके कार्य से विचलित हो गए। पत्र को जब्त कर लिया गया तथा 2000 रुपये जुर्माना जमा करने को कहा गया। वो जो कॉमनवेल्थ पत्र निकाली हुई थी लोगों को जागरूक करने के लिए, उसको अंग्रेज़ों ने जब्त कर लिया कि इसे बांटना नहीं है, फैलाना नहीं है, और उस पर जुर्माना लगा दिया 2000 रुपये का। तो 2000 रुपया आज के समय में बहुत छोटा रुपया है, लेकिन उस समय 2000 रुपया बहुत बड़ा रुपया था। होम रूल का नारा भारत के सब शिक्षित लोगों ने अपना लिया। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। जितने भी शिक्षित लोग थे उन लोगों को तो समझ में आ गया। कांग्रेस और लीग दोनों को इस आंदोलन ने जीत लिया। तो ये जो आंदोलन चला तो कांग्रेस को भी काफ़ी सपोर्ट मिला, उन्हें भी अच्छा लगा। और लीग, मुस्लिम लीग संस्था जो देश की आज़ादी के लिए ही काम कर रही थी, लेकिन वो कांग्रेस से अलग थी क्योंकि वो बट गए थे, लोग जाति पाति में बटे हुए थे। तो इसीलिए मुस्लिमों ने एक अलग संस्था बनाई हुई थी जिसका नाम था मुस्लिम लीग। लेकिन दोनों काम एक ही कर रहे थे, देश की आज़ादी। Ani Besant का स्थान स्थान पर सम्मान किया गया। वे जहाँ भी जाते थे उनको भरपूर सम्मान दिया जाता था क्योंकि वे देश के लिए काम कर रही थी। जिस घोड़ा गाड़ी में बैठकर Ani Besant जाती थी, नौजवान उस गाड़ी से घोड़ों को अलग कर देते थे। यहाँ पे देखिए कि यहाँ कितना उन्हें आदर सम्मान दिया जा रहा है कि जिस घोड़ा गाड़ी पे वो बैठ के जाती थी, घोड़ों को नौजवान लोग अलग कर दिया करते थे जहाँ पे वो जाया करती थी, और उस गाड़ी को अपने कंधों पर खींचकर सभा तक ले जाते थे और घोड़ों को अलग करके घोड़ों के जगह स्वयं लग जाते थे और उस गाड़ी को खींचकर जिस सभा में वो भाग लेने के लिए जाती थी, जिस सभा को संबोधित करने के लिए जाती थी, वहाँ तक वे खींच कर ले जाया करते थे। चारों ओर Ani Besant की जय जयकार होने लगी और इस तरह की उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ गया कि चारों ओर उनका जय जयकार होने लगा, लोग उनको सम्मान करने लगे। और यहाँ पे अंतिम पार्ट दिया हुआ है 1929, 1929 ईस्वी में Ani Besant Budapest European Congress तथा शिकागो वर्ल्ड कांग्रेस की अध्यक्षता करने गई, परंतु 1931 के आरंभ से ही वे अस्वस्थ रहने लगी।
जैसा कि Ani Besant एक अच्छी वक्ता थी, इसीलिए वो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में बुडापेस्ट यूरोपियन कांग्रेस वहाँ पे और शिकागो वर्ल्ड कांग्रेस वहाँ पे अपनी अध्यक्षता के अनुसार वो वहाँ पे गई थी इसका प्रचार करने के लिए। लेकिन वहाँ पे क्या हुआ, 1931 के आरंभ से ही वे अस्वस्थ रहने लगी। उस समय तक उनकी उम्र काफ़ी हो गई थी और वे अत्यधिक काम भी किया करती थी, इसलिए उनका शरीर वीक हो गया था। फिर भी उन्होंने मद्रास में थियोसोफिकल सोसाइटी का केंद्र बनाया और उसे संवारने में लग गई। जून के महीने में उनके घुटने में चोट लगी, इसके बाद वे कभी ना उठ सकी। कई बार ऐसा होता है कि लोग उनकी उम्र हो जाता है और फिर वो काम करना बंद कर देते हैं, घर में आराम करते हैं। तो उन्होंने ऐसा नहीं सोचा और वैसा होना भी नहीं चाहिए। जब तक हमारे शरीर में शक्ति है काम करने की, हमें काम करते रहना चाहिए। शक्ति कम है तो छोटा काम कर सकते हैं, लेकिन बैठना नहीं चाहिए। इसीलिए वे एक सोसाइटी का केंद्र बनाई, थियोसोफिकल जिससे जुड़ी हुई थी उसका केंद्र बनाई और फिर उसको विकसित करने में लग गई। उस दरमियान उसको कार्य के दरमियान उसके घुटने में चोट लग जाता है, इसके बाद वे कभी न उठ सकी और घुटने का चोट जो है उसको एक ऐसा चोट बन गया उसका कि फिर उसके बाद वो उठ ना सकी। वो एक कारण बनता है, अगर ठीक होना होता उसे तो ठीक हो सकती थी, लेकिन एक रीज़न बन जाता है दुनिया से जाने का। 20 सितंबर 1933 को वे इस संसार से विदा हो गई और अंततः वे हमें छोड़कर इस संसार से चली गई। 20 सितंबर 1933 ईस्वी को। उनका नाम भारतीय इतिहास में सदा अमर रहेगा। वे चाहते थे हम सब सच्चे भारतवासी बनकर जिएं और भारतवासी बनकर ही मरें। ये बहुत अच्छा सोच है कि हम सब सच्चे भारतवासी, तो सच्चे भारतवासी कौन है? सच्चे भारतवासी वही है जो इस देश की भलाई चाहते हैं। अगर हम भारतीय हैं लेकिन हम इस देश का बुरा चाहते हैं तो वो सच्चा भारतवासी नहीं हुआ। तो इसीलिए सच्चा भारतवासी बनना है, बनकर जीना है और हम मरेंगे भी तो सच्चे भारतवासी बनकर। ऐसा बनकर ही हम उनकी स्मृति को सदैव बनाए रखने में सफल हो सकेंगे। तो वो जो चाहती थी, हम अपने अंदर यही प्रेरणा डालते हैं कि उनकी जो इच्छा थी उसको हम पूर्ण कर सकें और हम उसमें सफल हो सकें। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे जिस प्रकार से दिया रहता है शब्दार्थ, हिंदी का हिंदी मीनिंग और इंग्लिश मीनिंग दोनों में दिया रहता है। आप इसको पढ़कर एक बार ज़रूर याद करें। अगर आप सभी चैप्टर का वर्ड्स याद करते हैं तो फिर आपको ज़्यादातर वर्ड ऐसे मिलेंगे जो पहले से आप जानते होंगे। तो इस तरह से, और यहाँ पे इसका क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर टू उत्तर दीजिए। यहाँ पे दिया हुआ है, इसमें ट्वेल्व क्वेश्चन दिया हुआ है। काफ़ी सारा हिंदी में क्वेश्चन देता है, जिसमें से कुछ लॉन्ग होगा और कुछ ज़्यादातर शॉर्ट ही रहता है, इसलिए आसानी से आप लोग याद कर सकते हैं इसको। यहाँ पे AniBesant का एक पिक्चर दिया हुआ है।
सोचो और बताओ, इसमें सोचकर बतलाना है AniBesant का जीवन हमें क्या प्रेरणा देता है। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 4 में भाषा अध्ययन मतलब व्याकरण से संबंधित ये क्वेश्चन है, तो इसका वाक्य में प्रयोग करने के लिए कह रहा है, इस शब्द से वाक्य बनाना है। और यहाँ पे 2 नंबर में लिंग बदलो, तो यहाँ पे स्वामिनी दिया हुआ है तो यहाँ पे स्वामी हो जाएगा। मैं इसका आंसर आप लोगों को आगे दे दूंगा। यहाँ पे इसका और क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, यहाँ पे प्रत्येक वाक्य समूह के लिए एक शब्द लिखो। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ आयरलैंड का रहने वाला व्यक्ति को आयरिश कहते हैं, यूरोप का रहने वाला यूरोपीय कहलाता है, भारत का रहने वाला भारतीय, रूस का रहने वाला रूसी और फ्रांस का रहने वाला फ्रांसीसी। तो यहाँ पे जो भरा हुआ है बिल्कुल सही है, तो इसको मैं आगे आप लोगों को आंसर नहीं दूंगा। यहाँ क्वेश्चन नंबर 4, इसको आप स्वयं बना सकते हैं, ये ज़्यादा हार्ड नहीं है। लड़की रोटी खा रही है, लड़की ने रोटी खाई। या रमेश पुस्तक पढ़ रहा है, तो रमेश ने पुस्तक पढ़ा। इस तरह से बना सकते हैं, ये आप लोग स्वयं बना सकते हैं। और यहाँ पे ये जो बनाने के लिए दिया हुआ है उसी तरह का दिया हुआ है, जैसे यह बात वह कई बार सुन चुका था और उसी को बनाना है, उसने यह बात कई बार सुनी थी। यह कविता वह कई बार पढ़ चुका था, उसने यह कविता कई बार पढ़ा था। इस तरह से इसका हम लिख सकते हैं, ये ज़्यादा हार्ड नहीं है, इसीलिए मैं आगे इसका कोई आंसर नहीं दूंगा, आप लोग इसको स्वयं बना सकते हैं। तो, तो आइए मैं आप लोगों को जो इसका मुख्य क्वेश्चन है उसका मैं आंसर बना के आप लोगों को दे देता हूँ। ये है Ch 7 का क्वेश्चन आंसर, उत्तर दीजिए। अठारह सौ सत्तावन में क्या हुआ? इंग्लैंड की पार्लियामेंट पर इसका क्या प्रभाव पड़ा? अठारह सौ सत्तावन में भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ था। इस संग्राम ने इंग्लैंड की पार्लियामेंट में तूफान मचा दिया था। AniBesant ने अपनी पुस्तक में इंग्लैंड की साम्राज्यवादी नीतियों पर क्या टिप्पणी की? AniBesant ने अपनी पुस्तक में इंग्लैंड की साम्राज्यवादी नीतियों का भंडाफोड़ कर दिया। इसमें वे बताई थी कि किस प्रकार एक व्यापारी कंपनी भारत की स्वामिनी बन बैठी। AniBesant का जन्म कब और कहाँ हुआ था? AniBesant का जन्म अक्टूबर अठारह सौ सैंतालीस में लंदन में हुआ था। AniBesant के गृहस्थ जीवन के बारे में बताओ। दिसंबर अठारह सौ सड़सठ में फ्रैंक बेसेंट नामक पादरी से उनका विवाह हुआ। दोनों के विचारों में बहुत अंतर था। जीवन जैसे तैसे चलता रहा। वह दो बच्चों की मां भी बन गई। अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में एनी को घर से निकाल दिया गया। अठारह सौ चौहत्तर में एनी किस संस्था में शामिल हो गई? अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में एनी चार्ल्स ब्राडले की संस्था नेशनल सेक्युलर सोसाइटी में शामिल हो गई। AniBesant कब भारत पहुंची? भारत के बारे में उनके क्या विचार थे? AniBesant 16 नवंबर अठारह सौ तिरानवे को भारत पहुंची। एनी भारत को एक पवित्र भूमि समझती थी, जिसका महान धर्म विश्व के सब धर्मों का मूल था। भारत भूमि सब संस्कृतियों का केंद्र थी। AniBesant नौजवानों में बहुत लोकप्रिय थी।
इस कथन के समर्थन में एक उदाहरण दीजिए। Ani Besant जब किसी सभा को संबोधित करने जिस घोड़ा गाड़ी से जाती थी, नौजवान उस गाड़ी से घोड़ों को अलग कर देते थे और उस गाड़ी को अपने कंधों पर खींचकर सभा तक ले जाते थे। इस उदाहरण से यह स्पष्ट होता है कि Ani Besant नौजवानों में बहुत लोकप्रिय थी। धर्म के बारे में एनी क्या सोचती थी? धर्म के बारे में एनी सोचती थी, धर्म तो परमात्मा तक पहुंचने का एक माध्यम है। जैसे नदियां समुद्र में जा मिलती हैं, वैसे ही धर्म भी प्रभु के प्राप्ति के मार्ग है। प्राचीन भारत में शिक्षा की क्या स्थिति थी, अब उसके स्वरूप में क्या अंतर आ गया? प्राचीन भारत में शिक्षा पर राज्य का कोई अंकुश नहीं था। विश्वविद्यालय शिक्षा के मंदिर थे, सर्वत्र शिक्षकों का सम्मान था। नई शिक्षा में पूर्व और पश्चिम के अच्छे आदर्शों को सम्मिलित किया गया। Ani Besant कब कांग्रेस की अध्यक्ष चुनी गई, उस अवसर पर उन्होंने क्या कहा था? 1917 ईस्वी में Ani Besant कांग्रेस की अध्यक्ष चुनी गई। इस अवसर पर उन्होंने कहा था, आप लोगों ने मुझे जो सम्मान दिया है उसे मैं शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकती। मैं अपना सब कुछ भारत माता को समर्पित करती हूँ। होम रूल आंदोलन चलाने के लिए एनी ने क्या-क्या उपाय किए? 1914 ईस्वी में Ani Besant ने होम रूल को कार्य रूप में लाने के लिए लोगों को तैयार करना आरंभ कर दिया। होम रूल का काम सुचारू ढंग से चलाने के लिए एनी ने एक साप्ताहिक पत्र कॉमनवेल्थ शुरू किया। उन्होंने जगह-जगह भाषण दिए। उनके लेखों से अंग्रेज शासक विचलित हो उठे। वे इस संसार से कब विदा हुई? 20 सितंबर 1933 को वे इस संसार से विदा हो गई। क्वेश्चन नंबर थ्री, सोचो और बताओ Ani Besant का जीवन हमें क्या प्रेरणा देता है? इसका आंसर में Ani Besant के जीवन से हमें कभी हार ना मानने और सत्य के मार्ग में चलने की प्रेरणा मिलती है। क्या किसी अन्य अंग्रेज ने भी भारत के स्वतंत्रता संग्राम में योगदान किया? यदि हाँ तो उसके बारे में बताओ। अन्य कोई अंग्रेज नहीं हुआ, किसी ने योगदान नहीं किया था। क्वेश्चन नंबर फोर, भाषा अध्ययन जो व्याकरण से दिया हुआ है ये क्वेश्चन, नीचे लिखे शब्द समूह को समझो और अपने वाक्यों में प्रयोग करो। तो ये सब शब्द से वाक्य बनाने के लिए कहा गया है और ये सारे सेंटेंस जो बनाए गए हैं यहाँ चैप्टर से ही लिया गया है। और क्वेश्चन नंबर टू, लिंग बदलो, तो इसमें स्त्रीलिंग पुल्लिंग करने का है, तो यहाँ पे स्त्रीलिंग दिया हुआ है इसलिए इसको पुल्लिंग कर दिया गया है। जैसे कि स्वामिनी का स्वामी, विदुषी का विद्वान, महिला का पुरुष और अभिनेता का अभिनेत्री। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगली वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।